ओम नमः शिवाय, हर हर mahadev. शिवपुराण में वर्णन है कि चाहे नारी हो या हो पुरुष, दोनों भस्म लगा सकते हैं। दिन हो या हो रात, दोनों समय में भस्म लगा सकते हैं, ऐसा शिवपुराण में वर्णित है। बस जब भी आप भस्म लगाएं तो उसमें थोड़ा सा पानी अवश्य डालें। शिवपुराण में वर्णन है कि जो भस्म का त्रिपुंड धारण करके भगवान mahadev की पूजा करते हैं, उन्हें भगवान शंकर की पूजा का पूरा पूरा फल प्राप्त हो जाता है। वर्णित है जो भी व्यक्ति mahadev की मंत्र के साथ को पढ़ते हुए भस्म लगाता है, वो mahadev का परम भक्त माना जाता है। शास्त्र कहता है कि भगवान mahadev के महामृत्युंजय मंत्र को पढ़ते हुए जो भी व्यक्ति भस्म का त्रिपुंड अपने मस्तक पर लगाता है, उसकी उम्र तो बढ़ती ही है, उसका ज्ञान भी बढ़ता है, वो चारों आश्रमों में श्रेष्ठ माना जाता है। वहीं ये भी वर्णित है कि जो mahadev की भस्म से अपने मस्तक पर तिलक करते हैं, उन्हें सूतक पातक नहीं लगता। कहा गया है कि जो मस्तक पर सफ़ेद भस्म लगाते हैं, उनके ऊपर किसी भी ग्रहण का असर नहीं होता। वहीं एक सवाल आपके मन में ये भी होगा कि शिव जी भस्म क्यों लगाते हैं, उन्हें किस समय भस्म लगाना चाहिए। तो शिवपुराण में वर्णन है कि एक भस्म ब्रह्म मुहूर्त में शिव को लगाई जाती है, वो भस्म आरोग्यता के लिए होती है। दूसरी भस्म जब हम अपने मस्तक पर त्रिपुंड लगाएं, उस समय भगवान शंकर को भस्म चढ़ाते हैं तो वो भस्म जीवन में सुख प्रदान करती है। तीसरी भस्म दोपहर के ठीक बारह बजे चढ़ाई जाए, फिर उस भस्म को उतार कर अपने कार्य सिद्धि के लिए अपने मस्तक पर लगाई जाए तो हर कार्य सिद्ध हो जाता है। चौथी भस्म भगवान शंकर को हर महीने जो शिवरात्रि पड़ती है, तब यदि भगवान शिव को भस्म लगाई जाए तो भगवान mahadev अति शीघ्र प्रसन्न हो जाते हैं। यदि भगवान mahadev को प्रसन्न करना है तो हर महीने की शिवरात्रि पर उनको भस्म अवश्य लगाएं। और पांचवी भस्म ठीक संध्या के समय बेलपत्र के ऊपर भस्म को रखकर भस्म समर्पित करने से हर प्रकार के कार्य संपन्न हो जाते हैं। शिवपुराण में वर्णित है कि मनुष्य को तीन जगह भस्म अवश्य लगानी चाहिए। पहले मस्तक पर, क्योंकि दोनों भौहों के बीच एक चक्र होता है। जब मस्तक पर भस्म का तिलक लगाया जाता है तो व्यक्ति कभी धोखा नहीं खा सकता। फिर गले के नीचे जो गड्ढा होता है वहाँ पर विशुद्धि चक्र होता है। यदि यहाँ गले पर भस्म लगाए तो यदि कोई हमें विष भी देता है तो विष अमृत बन जाता है, उस विष का असर कम हो जाता है।
जाए।
तीसरी जगह वक्ष स्थल, यहाँ पर अनाहत चक्र होता है। ये चक्र ऐसा चक्र है, यदि कोई व्यक्ति आपसे नफरत करता है, आपको अपशब्द बोलता है, तो अनाहत चक्र पर भस्म का त्रिपुंड लगाकर यदि उस व्यक्ति से आप दो या तीन बार मिल लिए तो वो आपका कितना भी विरोधी होगा वो आपके पक्ष में आ जाएगा। मगर वो भस्म कहाँ की होनी चाहिए, तो वो भस्म किसी तीर्थ में जो आपने आहुतियाँ दी हों या किया हो, वही भस्म होनी चाहिए। हर हर mahadev.